अस्सलाम वालेकुम। Hey what's up guys, this is Farooq and welcome back to Farooq Ahmad YT. Hope you guys are all doing awesome. So guys, we got a new companion in PUBG Mobile. तो सबसे पहले हम चलते हैं and check this one out. We got the Arctic wolf. लेकिन इसके अंदर जो हमारे पास है यहाँ पे कैट और यहाँ पे डॉग जो है दोबारा से वापस आ चुका है। अभी थोड़ी देर पहले हमारा जो इवेंट गया था उसके अंदर भी था। और इसके अंदर अगर चेक किया जाए यहाँ पे हमारे पास इसका एक स्पेशल ड्रेस है, ये वाला ड्रेस है। और उसके बाद इसको अगर लेवल अप करेंगे वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। लेकिन इसमें जो मज़े की चीज़ इन्होंने पबजी ने ऐड कर दी है, यहाँ पे आपके पास जो है शिबा इनू जो डॉग है उसका हेलमेट एंड उसका यहाँ पे बैकपैक इन्होंने ऐड कर दिया है। और साथ साथ कैट के लिए भी इन्होंने यहाँ पे हेलमेट और बैकपैक यहाँ पे ऐड कर दिया है, जो कि गिवन अटैक 400 कॉइन्स में एक हेलमेट और बैग, लाइक 1600 कॉइन्स सिर्फ और सिर्फ इस चीज़ के हैं। बाकी जो है यहाँ पे अगर बात करें तो 800 ये गिवन अटैक 2400 कॉइन्स हमें चाहिए ही चाहिए हैं यहाँ पे इस वाले स्पिन। लेकिन अगर हम कंपेनियन के अंदर बात करें तो यहाँ पे इसके जो है वो स्विमिंग और उसके बाद यहाँ पे I don't know ये आवाज़ निकालेगा नहीं, आवाज़ नहीं निकालेगा, जस्ट इमोट है। और यहाँ पे सिटिंग डाउन का है, कुछ एक्शंस हैं लेवल 5 और इसके बाद अगर लेवल 6 होता है तो यहाँ पे हमारे पास ये वाला ड्रेस जो है ये अनलॉक होगा। लेवल 6 कैसे होगा, यहाँ पे या तो खेलने के साथ साथ या फिर यहाँ पे हम जो है वो लेवल अप कर सकते हैं जो कंपेनियन का फूड है उसको यूज़ करके। तो अभी के लिए गाइस सीधा सीधा चलते हैं, यहाँ पे 200 हम करते हैं। अगर साइड से देखें तो 10 पे 20, 30 पे 50 और 100 पे हमें 150, 200 पे हमें जो है वो 300 कॉइन्स यहाँ से जो है वो कलेक्ट होंगे। Let's see कि यहाँ पे हमारे 200 कंप्लीट होने तक कितने हमारे कॉइन्स जो हैं वो इकट्ठे हो जाते हैं। फर्स्ट वन जो डेली का 10 यूसी का है वो हम करते हैं। उसके बाद सिंगल ड्रॉ जो है वो हमारे पास 30 यूसी का है। एक सीन करते हैं दो सिंगल वन और उसके बाद 10 वाला हम करते हैं। इसमें हम कोई भी जो है वो ब्लॉक आउट नहीं कर सकते, बट let's see 5 3 2 coins, coins ही निकल रहे हैं। Let's see अगर हमारा कैट या डॉग निकलता है तो ये कितने कॉइन्स में कन्वर्ट होता है। लास्ट टाइम तो ये था कि 5 कॉइन्स, I think 5 coins में कन्वर्ट हो रहा था। Let's go again, skip out करके इसके बाद जो है वो ट्राई आउट करते हैं। Let's see, अभी तक टाइम लिमिटेड भी नहीं निकला है। ओ, मैं बात ही कर रहा था, अभी तक टाइम लिमिटेड नहीं निकला तो इसके साथ ही टाइम लिमिटेड भी निकला है। Let's go, यहाँ पे 1 day, 1 day and 1 day. Okay, side से अभी नहीं कलेक्ट करते, साइड से जैसे हमारे 200 कंप्लीट होंगे तब हम जाके कलेक्ट आउट करेंगे।
Okay five coins five coins five जितने ज़्यादा निकलेंगे वो हमारे लिए बेस्ट है यार। ओके फूड हमारे पास यहाँ पे निकला। अगर बात की जाए तो मेरे पास already like twenty five only food already पड़े हुए हैं। Let's go again. मुझे ऐसी क्यों फीलिंग आ रही है कि यहाँ पे स्किप आउट करेंगे ही तो हमारा ओके कैट हमारी निकली। लेट्स सी कितने कॉइन्स में कन्वर्ट होगी, जो कि कन्वर्ट नहीं हुई। I don't know कितने कॉइन्स में कन्वर्ट होगी, but let's go with skip. Okay food cat again जो कि कन्वर्ट ही नहीं हो पाई। ओके टाइम लिमिटेड हमारे पास वुल्फ यहाँ पे। क्या 200 कंप्लीट होने से पहले हमारा परमानेंट यहाँ पे निकल आएगा या नहीं निकलेगा? I feel like कि निकलना चाहिए यार। आई आई फील लाइक दो स्पिन हमारे पास बचे हैं। लेट्स सी। मैं सोच रहा था डबल निकलेगा तो फिर उसमें हम देखेंगे कितने कॉइन्स। यहाँ पे तो सिंगल नहीं निकला अभी तक भाई, क्या सीन चल रहा है। और मुझे ऐसा क्यों फीलिंग आ रही है कि कमेंट सेक्शन में आएगा कि अहमद भाई मैंने दस सिंगल वाला खोला और उसके अंदर मेरा जो है वो यहाँ पे वुल्फ निकला है। नथिंग भाई। ओके टू हंड्रेड यहाँ पे हमारे पास हो चुके हैं। लेट्स सी टू हंड्रेड होने तक हमारे पास फाइव हंड्रेड कॉइन्स हो चुके हैं। Well that's a really good sign. यहाँ पे हम साइड से अपनी चीज़ें कलेक्ट करते हैं। फिफ्टी कॉइन्स, हंड्रेड फिफ्टी कॉइन्स और उसके बाद लास्ट बट not least हमारे पास थ्री हंड्रेड कॉइन्स। तो इन टोटल हमारे पास थाउजेंड कॉइन्स जो हैं वो हो चुके हैं। यहाँ पे हम ड्रेस जो है वो रिडीम कर, करेंगे, लेकिन सबसे पहले हम अपना परमानेंट जो वुल्फ है इसको अनलॉक करते हैं, उसके बाद हम ड्रेसेस वगैरह की तरफ जाएंगे। इन टोटल जैसे कि मैंने बताया ट्वेंटी फोर हंड्रेड कॉइन्स हमें चाहिए। तो आई होप आई होप कि ट्वेंटी फोर हंड्रेड कॉइन्स हमारे कंप्लीट होने तक हमारा वुल्फ निकल आए। उम्मीद ही कर सकते हैं, और तो मैं कुछ नहीं कह सकता। Time limited, okay permanent Iba Shinu, Shiba Inu, Ina Shibu, जो भी आप कह ले। ओके टाइम लिमिटेड अगेन हमारे पास wolf, come on, there we go guys. Finally यहाँ पे हमारे पास जो है Arctic wolf अनलॉक हो चुका है और इसके साथ साथ हमारे पास शिबा इनू भी यहाँ पे जो है वो अनलॉक हो चुका है। यहाँ पे सबसे पहले हम चलते हैं अपनी वर्कशॉप के अंदर, कंपेनियन के अंदर। यहाँ पे जो टाइम लिमिट था उसको डिसमेंटल करते हैं, ब्रिंग करते हैं इसको। यहाँ पे हमारे पास लेवल वन में ये जो चीज़ें अनलॉक हुई हैं, लेवल टू करने के लिए इसको बहुत टाइम लगेगा भाई। तरह लेवल टू होगा, कितना टाइम लगेगा भाई इसके अंदर लिटरली। लेट्स सी, इसको लेवल टू तो यहाँ पे करते हैं, उसके बाद फिर देखते हैं।
And there we go guys, और इसके साथ हमारा यहाँ पे जो Arctic wolf है वो लेवल 2 हो चुका है। लेट्स गो गाइस, अब इसको लेवल 3 4 5 अभी वेल, इसको तो अभी हम करते हैं, लेकिन सबसे पहले चेक दिस वन आउट यार, क्या दिख रहा है अभी चेयर पार्क के अंदर जाके मैं आप लोगों को दिखाता हूँ चेयर पार्क के अंदर ये किस तरह दिखता है। यहाँ पे हम दोबारा अपने स्पिन के अंदर आ चुके हैं। हमारे पास 552 इन टोटल हो चुके हैं और 2052 हमारे पास इन टोटल कॉइन्स जो हैं वो हो चुके हैं। Let's go again. Coins अच्छे निकल रहे हैं यार वैसे, नॉट बैड। हमें इन टोटल 2400 जो है वो कॉइन करने हैं। वेल 2400 कॉइन करने के लिए मालिक कितना टाइम लगेगा यहाँ पे। एक कैट हमारी दोबारा से निकली। वेल, थोड़े से हम एक्स्ट्रा यहाँ पे स्पिन आउट करते हैं अपनी चीज़ें रिडीम आउट करने के बाद। यहाँ पे सबसे पहले हम चलते हैं, सबसे पहले तो इसका जो है वो ड्रेस हम रिडीम आउट करते हैं। There we go, golden guardian बड़ी सेट यहाँ पे हमारे पास जो है वो अनलॉक हो चुका है। इसके साथ ही 7521 लेजेंडरी आइटम आपके भाई के इन्वेंटरी में कंप्लीट हो चुकी हैं। Let's go with the helmet. Okay, उसके बाद हमारे पास यहाँ पे बैकपैक, कैट का बैकपैक यहाँ पे, और उसके बाद हेलमेट यहाँ पे हमारे पास शिबा इनू का helmet. Last but not least यहाँ पे हमारे पास शिबा इनू का बैकपैक। There we go. और इसके साथ अगर बात की जाए तो हमारे पास जो बाकी कॉइन्स बचे हैं हम यहाँ पे फूड ले सकते हैं, लेकिन एक चीज़ यहाँ पे करते हैं, थोड़े से और स्पिन करते हैं। You want take 5 to 10 और स्पिन करते हैं। ओके, तो इन टोटल यहाँ पे हमारे पास 345 जो हैं वो यहाँ पे कॉइन्स हो चुके हैं। मैक्सिमम अगर करें तो 115 हम सिर्फ यहाँ पे ले पाएंगे। ओ भाई साहब, अपग्रेड का सीन तो बहुत ही एक्सपेंसिव यहाँ पे हो जाएगा यार। वेल, अगर यहाँ पे बात की जाए तो इसको लेवल 2 अगर करें, ओके हमारे पास ये वाला ड्रेस जो है वो अनलॉक हो चुका है, वेयर आउट भी हमने कर लिया है। लेट्स गो, इसको हम लेवल अप करते हैं। लेट्स सी हम कितना लेवल अप करते हैं, ये इसके बाद हम इसको यूज़ करके इसका कितना लेवल जो है वो बढ़ता है। अभी के लिए हमारे पास जितने यहाँ पे जो इसके एक्सपी हैं इसको यूज़ करके इसका लेवल अप बढ़ाते हैं। And the last one for the level यहाँ पे हमारे पास 3, and there we go guys. और इसके साथ ही हमारे पास यहाँ पे लेवल 3 जो है हमारा कंपेनियन अनलॉक हो चुका है। और उसके बाद अगर बात करें तो आई थिंक नहीं ये यहाँ पे लगेंगे इसको लेवल 4 करने के लिए। Let's try.
तो ऑलमोस्ट हमें हंड्रेड और जो हैं वो एक्सपी या इनके फूड जो हैं वो लगे हैं। और इसके साथ यहाँ पे हमारा जो है अगेन कंपेनियन लेवल फोर हो चुका है। लेट्स गो अब लेवल फाइव के लिए हंड्रेड एंड ट्वेंटी हमें चाहिए। यार ये मज़े का वैसे इसका आर्ट इफेक्ट यहाँ पे अगर शेयर करें तो। बट यहाँ पे अगर बात की जाए, क्या बोलते हो गाइस, मैक्स आउट लेवल किया जाए? लेट्स गो हंड्रेड हमें टू थाउजेंड यूसी में मिलेंगे। लेट्स गो गाइस, एक काम करते हैं, हम दोबारा अपने जो है स्पिन के अंदर चलते हैं। लेट्स सी हमें हंड्रेड जो है वो टू थाउजेंड यूसी में पड़ते हैं, ये कितने पड़ते हैं? हमारे पास हंड्रेड एंड फिफ्टी फाइव है, हंड्रेड एंड फिफ्टी थ्री तक मैं करता हूँ। लेट्स सी हमारे पास कितने फूड्स इकट्ठे होते हैं। तो लेट्स सी देखना सिर्फ ये है क्या ये बेनिफिशियल है यहाँ पे जो है हमारे स्पिन के अंदर से या बेनिफिशियल है शॉप के अंदर से लेने से। Let's see what that's it. Let's go. हमारे पास टोटल कितने हुए हैं? सेवेंटी फाइव। नहीं भाई ये तो नुकसान है यार, इससे बेहतर तो बंदा शॉप से फिर बाय कर ले सीधा की सीधा। Let's go in the shop और सीधा सीधा यहाँ पे टू थाउजेंड में हम जो है वो हंड्रेड बाय कर सकते हैं। व्हाट इज यार, यार मुझे लगा कि हम इजीली अपने स्पिन के अंदर से ज़्यादा निकाल पाएंगे, लेकिन ये तो शॉप के अंदर से ज़्यादा ईजी है यार। क्या फ़ायदा भाई। चले गाइज यहाँ पे इसको लेवल फोर करते हैं। And there we go guys, और इसके साथ हमारे पास यहाँ पे हमारा Arctic wolf जो है वो लेवल फाइव हो चुका है। लेट्स गो। अब लेवल फाइव से लेवल सिक्स के लिए हमें हंड्रेड एंड फोर्टी चाहिए। And there we go guys, और इसके साथ हमारा यहाँ पे जो है वो कंपेनियन लेवल सिक्स हो चुका है और इसके साथ साथ ये भी मैक्सड आउट हो चुका है। अगर आउटफिट की बात करें तो ये हमारे पास इसका आउटफिट जो है वो अनलॉक हो चुका है। और इसके साथ गाइस अभी हम बात कर लेते हैं हमारे पास यहाँ पे कैट और डॉग की जो हमने चीज़ें अनलॉक की हैं। ओके, जो हमारे पास ऑलरेडी आउटफिट है उनके ऊपर हम ये वाले जो हैं आउटफिट पहन सकते हैं। चेक दिस वन आउट, ये, ये तो ज़बरदस्त एक चीज़ हो गई है। और उसके बाद अगर हम अपना शीबा इनू चेक करें और इसके साथ साथ इसके साथ जो ड्रेसेस हैं, well this look really cute यार। लाइन वाला भी इसके साथ मज़े का जो है वो दिख रहा है। लेट्स गो गाइस, और इसके साथ साथ अगर यहाँ पे हम इसके इमोट्स वगैरह अगर चेक करें तो ये हमारे पास इसके इमोट्स वगैरह हैं। और अभी सीधा सीधा हम जो है वो चेयर पार्क के अंदर चलते हैं और चेयर पार्क के अंदर चेकआउट करते हैं कि इन गेम हमारा ये किस तरह दिखेगा। ओके, काइंड ऑफ ठीक है, लाइक बंदा बैठा हुआ है तो ये आपके बराबर में आ जाएगा, लेकिन लेट्स सपोज अगर अगर ये आपके सामने आता है और आप स्कोप खोल के लाइक एनिमी को मारना चाह रहे हैं, अ, ये थोड़ा सा काम ख़राब हो जाएगा। गिवन अटैक अगर आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि how does over companion, F B मैंने ऑफ किया हुआ है, how does our companion look alike. Okay guys, तो अभी हम अपने पॉपुलैरिटी विनर्स की जो है वो बात कर लेते हैं। राइट नाउ कुछ ऐसा सीन चल रहा है कि क्लाउड रैंकिंग के अंदर यहाँ पे हमारे बहुत से मेरे भाई हैं वो मिथिक क्लॉ भी लेना चाह रहे हैं, लेकिन उसी की वजह से ये मेरे भाई जो हैं वो ऊपर हैं। तो हमारे जो रैंडम हमारे सब्सक्राइबर, ये कोई अगर मुझे पॉपुलैरिटी सेंड करता है तो वो अभी काफ़ी जो है वो लोग नीचे हैं। लेकिन आज हमारे पास एहसान चौधरी भाई आ रहे थे और ये हमारे पास एहसान चौधरी भाई की जो है वो आईडी है। और उसके बाद हमारे पास यहाँ पे एन वी साथ चाइनीज़ नेम लिखा हुआ है, ये हमारे पास आ रहे हैं, तो ये इनकी आईडी है। तो गिवन और टेक नेक्स्ट वीक से जो है ये वाला सीन ऑफ हो जाएगा, तो जो भी हमारे विनर्स होंगे वो हम अपनी रिसेंट लिस्ट से ही उठा लिया करेंगे। तो इनको बहुत जल्द इनके यूसी जो है इनके अकाउंट्स में ट्रांसफर हो जाएंगे। Other than that guys, I hope you enjoy this awesome Arctic wolf special crate opening. If you do so and want to see more content like this, then don't forget to smash that like button, subscribe if you haven't already, do what you gotta do, and I'll catch you in the next one. Until then, peace out and Allah Hafiz.